नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, कुछ समय से एक भर्ती बहुत ज़्यादा चर्चित है और उसके ऊपर खूब सारे डायलॉग, खूब सारे गाने चल रहे हैं। मेरा बलमा थानेदार चलावे जिप्सी, और ये भी कह रहे उस जिप्सी के अंदर एसओजी की टीम घूम रही है, थानेदार को पकड़ने के लिए कांस्टेबल घूम रहे हैं। बड़ा खूब सारा चल रहा है, हो हल्ला मचा हुआ है। मैं आपको बताना चाहता हूं, एसआई की भर्ती प्रक्रिया पर हमेशा से प्रश्न चिन्ह खड़ा रहा है। जब भी एसआई की विज्ञप्ति जारी होती थी तब, एसआई की चयन लिस्ट आती थी तब, 2010 की भर्ती देखो और उसके बाद की भर्ती देखो, हर बार न्यूज़पेपर के अंदर आया कि एसआई भर्ती पेपर के अंदर खूब सारा फर्जीवाड़ा हुआ। एक बार तो ऐसा सुनने में आया था कि एसआई भर्ती के अंदर ब्लूटूथ के माध्यम से खूब सारी नकल हुई थी और ब्लूटूथ एसआई बन गए थे, कई ट्रक चलाने के ड्राइवर एसआई बन गए थे। ऐसा खूब सारा सुनने में उस समय आता था और ऐसे किस्से उसमें इतना टेक्नोलॉजी थी नहीं 2010, 11, 12 के समय, और आजकल टेक्नोलॉजी खूब है तो लोग सब सोशल मीडिया पर ये सारी चीजें उछालते रहते हैं। एसआई की भर्ती, एक सब इंस्पेक्टर जो थानेदार कहलाता है, जो थाने का संचालन करता है, और थाने में कौन जाता है? व्यक्ति न्याय के लिए जाता है, पीड़ित व्यक्ति जाता है कि वहां मेरा न्याय होगा, मुझे किसी ने पीटा है तो थानेदार मेरे साथ इंसाफ करेगा। और वहां यदि उस सीट के ऊपर कोई नकलची और यदि कोई फर्जी थानेदार उस सीट के ऊपर बैठा है जो 50 लाख के अंदर पेपर खरीद करके बैठा है, वो थानेदार दिन भर यही देखता है कि आज कोई ग्राहक आ जाए, आज कोई मुर्गा आ जाए मेरे पास में, तो मैं बढ़िया तरीके से उस पेपर में जितने पैसे लगे उसकी वसूली कर दूं। तो ऐसी स्थिति के अंदर एसआई भर्ती यानी कि एसआई थाना चलाने वाला, और फिर एसआई का जब प्रमोशन हो जाता है, सीआई के अंदर प्रमोशन हो जाता है, वो डीवाईएसपी बन जाता है। बताओ उस जिस प्रशासन के ऊपर, जहां उस गृह विभाग के वो अधिकारी डीवाईएसपी जिसके ऊपर हम इतना विश्वास करके और उसके दुखी होकर के उसके पास में जाते हैं, और वहां पर वो बैठा हुआ व्यक्ति दिन भर सिर्फ पैसों की गिनती करता है, बिना मेहनत के वो नौकरी हासिल करके बैठा उस सीट के ऊपर, क्या वो कभी किसी के साथ न्याय कर पाएगा? वो कभी नहीं कर पाएगा। फिर आखिर ऐसी भर्ती को आप इस तरह से सीधे क्यों कर रहे हो? अभी खूब सारा बवाल मचा हुआ है, मेरे पास में खूब विद्यार्थियों के कॉल आ रहे हैं, सर बेरोजगारों का हमारा साथ दीजिएगा, हमारे साथ कोचिंग वाले हमारा साथ नहीं दे रहे हैं, एसआई को पेपर को आरएस के अंदर शामिल कर दिया है, हमारे साथ बहुत बड़ा अन्याय हो गया है, अब हम क्या करेंगे। कई लोगों ने वीडियो बना दिए यूट्यूब के ऊपर और कह दिया कि एसआई भर्ती को आरएस के अंदर शामिल मत करके इसको अलग करिएगा, नकल के ऊपर रोक के लिए आप दूसरे संसाधन अपनाइएगा। तो दूसरे संसाधन कौन से अपनाए गुरुजी, आप भी बता दो।
आपके पास में कोई दूसरे संसाधन वो भी बताओ। भ्रष्टों के अड्डे बैठे हैं, स्कूल से पेपर आउट हो रहे हैं, टीचर पेपर आउट करवा रहे हैं, सिक्योरिटी गार्ड पेपर आउट करवा रहे हैं, शर्म और इंसानियत मर चुकी है। फिर उसके लिए गवर्नमेंट क्या कहां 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 पर ध्यान दे? अब गवर्नमेंट को भी एक्शन में आना होगा, अब गवर्नमेंट को भी इसके ऊपर बड़ा एक्शन लेना होगा। ऐसे लोगों के ऊपर बुलडोजर चलाना पड़ेगा, ऐसे लोगों को हिरासत के अंदर डालना पड़ेगा और ऐसे लोगों को कठोरतम सजा देनी पड़ेगी। इसके लिए हमने बाड़मेर के अंदर आंदोलन भी किया था और मैंने खुले रूप में कहा था, यदि पेपर लीक के मामले में और कहीं पर भी एक, एक परसेंटेज भी हमारा कहीं आपको ऊपर शक लगता है तो हमारे खिलाफ भी वही कार्रवाई करो जो दूसरों के ऊपर आप लोग करते हो। क्यों ना ऐसे लोगों को धराशायी कर दिया जाए। इसके लिए सरकार खुद मजबूर है, सरकार को कुछ एक्शन लेना पड़ेगा। हम सिर्फ हो हल्ला कर सकते हैं कि हमारे साथ ये हो जाएगा, हमारे साथ अन्याय हो जाएगा। और अन्याय तो आपके साथ तब से हो रहा है, अन्याय तो भर्ती के अंदर हर बार हो रहा है। सिलेक्शन कब हो रहा है? रिजल्ट आने के बाद फिर आप कहते हो सारा नकल हो गई, तो फिर आपकी मेहनत के ऊपर तो पानी पहले से फिर गया। ऐसे बहुत सारे विद्यार्थी मैंने देखे जिनका ऐसा ही का सपना था और उनका सपना सपना ही रह गया और वो कोई बिजनेस कर रहे हैं। फिर आखिर क्या होगा? मैं धन्यवाद देना चाहता हूं उस आईएएस अधिकारी को, उस आरएएस अधिकारी को, या फिर माननीय मुख्यमंत्री जी को, या फिर माननीय कैबिनेट मंत्री जी, जिन्होंने भी ये निर्णय लिया है। मुझे ये निर्णय बहुत अच्छा लगा, मैं इस निर्णय के पक्षधर हूं। और इस निर्णय के अंदर कहा गया अब आरएस परीक्षा से भर्ती होंगे थानेदार, नियमों में किया जाएगा संशोधन। मुझे तो ऐसा लग रहा है विद्यार्थियों आप सबको इसका सपोर्ट करना चाहिए, सरकार को धन्यवाद देना चाहिए कि आपने बहुत अच्छा कदम उठाया और ऐसा होना चाहिए। लेकिन इसके विपक्ष में तर्क क्या दिया जा रहा है? तर्क यह दिया जा रहा है कि समय बहुत ज्यादा लगेगा, आरएस की भर्ती समय पर पूर्ण नहीं होती। समय एसआई की भर्ती कौन सी समय पर पूर्ण होती है? दो दो तीन तीन साल उसके एसआई की भर्ती के अंदर लग जाता है। एसआई की कौन सी टाइम पर हुई, छह महीने में भर्ती हो गई और उसका ज्वाइनिंग दे दी। कोई है रिकॉर्ड किसी के पास में? मुझे बता दे कि ये भर्ती समय पर पूर्ण हुई थी। अरे सर ऐसा करने पर धन बहुत ज्यादा लगेगा, आरएस की कोचिंग करनी पड़ेगी, लाखों में फीस देनी पड़ेगी। कहां जरूरत है लाखों में फीस देने की आपको? सेल्फ स्टडी भी आप आराम से कर सकते हो, सही गाइडेंस से भी कर सकते हो। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि मेरा कोर्स खरीद के भी कर सकते हो। हम ऑफलाइन बाड़मेर के अंदर एकेडमी के अंदर पैंतीस हजार रुपए के अंदर ऑफलाइन करवा रहे हैं, पांच हजार रुपए के अंदर ऑनलाइन कोर्स दे रहे हैं। मेरे और भी ऐसे साथी होंगे जो आप सस्ते में बढ़िया तरीके से दे रहे हैं। फिर आप भेड़चाल करते क्यों? कहां आपका धन खराब हो रहा है? पढ़ना इसके लिए ज्यादा पड़ेगा, बिल्कुल सही बात है। ये हो अल्लाह वो विद्यार्थी कर रहे हैं जिसके अंदर पढ़ने की कैपेसिटी नहीं है।
और पढ़ने की उनके अंदर कैपेसिटी होती तो वे लोग पढ़ना ज्यादा, नकल होगी नहीं, बिल्कुल भी नहीं होगी। नकल कहां से होगी? इस एसआई के अंदर क्या हुआ, डम्मी कैंडिडेट बैठा दिए गए, टॉपर की जगह डम्मी कैंडिडेट बैठ गया। बताओ, जिसको पेपर लाके दिया उसने कहा भाई साहब इतना लंबा पेपर मेरे से चौबीस घंटे में याद होगा नहीं, तो क्या करे, किसी और को बैठाना पड़ा। ऐसे लोग थानेदार बन रहे, शर्म की बात नहीं है क्या प्यारे विद्यार्थियों? अब क्या होगा बताओ, नकल होगी नहीं किसी भी प्रकार से, इसलिए प्री एग्जाम होगा, उसके बाद मेंस होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा, उसमें सिलेक्शन आपका चॉइस के आधार पर होगा। तो मैं कहना चाहता हूं उन विद्यार्थियों को जो वास्तव के अंदर डेडिकेट हैं, वास्तव में बहुत बढ़िया तैयारी कर रहे हैं, सिलेक्शन लाना चाहते हो, तो प्यारे विद्यार्थियों, यदि आप एसआई की तैयारी बढ़िया तरीके से करते हो और आप पहली चॉइस इसमें से आरएएस, एसडीएम, फिर आरपीएस, फिर आरटीएस, फिर एसआई भरो। यदि आपका पेपर बहुत शानदार हो गया तो ऐसा ही क्या आप आरपीएस बन जाओगे, सीधे डीवाईएसपी बन जाओगे। सोचा नहीं था कभी जिंदगी के अंदर के हमने एसआई की तैयारी करने के लिए जिस पूरे पाठ्यक्रम के साथ तैयारी की और हम यहां तक पहुंच गए। आरटीएस बन जाओगे और एसडीएम तक भी पहुंच सकते हो। ये कोई फिक्स नहीं है, ये कोई फिक्स नहीं है, लेकिन तैयारी करने का जुनून तो होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। आज दिन तक ऐसा ही यदि फेयर तरीके से सपोज करो, अपन दूसरी बात पे आते हैं, यदि पूर्ण रूप से फेयर तरीके से ऐसा ही बने तो कौन बने बताओ? वही बने जिन्होंने आरएस की तैयारी की थी। ऐसा ही वही बने जिन्होंने आरएस की तैयारी की थी। यदि उन्होंने आरएस की तैयारी नहीं की है तो डेडिकेट रूप से एसआई की तैयारी की है जिन्होंने पांच पांच छह छह सात सात साल लगा दिया। मुझे ऐसे कई विद्यार्थी, मैं जोधपुर में एसआई के खूब सारे बैच पढ़ा चुका हूं, उस लंबे समय से 2013-14 की बात बता रहा हूं, तब से मैं एसआई के विद्यार्थियों को पढ़ाता था और वहां से मैं देखता था कि उसमें कितना डेडिकेशन चाहिए था। फेयर तरीके से तब हो सकता सिलेक्शन, तो फिर क्या आरएस, फिर आरपीएस, फिर आरटीएस, फिर एसआई बन सकते हैं। फिर इसके अंदर इतना सा हल्ला करने की आवश्यकता कहां है कि ये बहुत बड़ा अन्याय हो जाएगा, हम लंबे समय से तैयारी कर रहे थे सर, मेरा ऐसा ही टारगेट था, मेरे साथ में क्या होगा, हमारे साथ में तो अब अन्याय होगा। आपके साथ अन्याय नहीं, आपके साथ में सरकार न्याय कर रही है। यदि इस तरह से पैटर्न लाया गया तो मुख्य परीक्षा होगी, फिंगरप्रिंट होगा, पेपर कहां कहां आउट होंगे। अब लोग तर्क क्या दे रहे हैं, सर आरएस के पेपर आउट हो रहे थे, तो आरएस के पेपर आउट हो रहे थे तो पूरा प्रशासन बीच का जो तंत्र है पूरा तंत्र खराब बैठा था। लेकिन आरएस के पेपर में कहां थोड़ी बहुत कहीं गड़बड़ी हुई, प्री में किसी ने कोशिश नहीं की, इंटरव्यू में थोड़ी बहुत कहीं भी पैसे देने की कोशिश की तो एसओजी ने उसको धर दबोचा भी कोशिश भी की है। मेंस के अंदर उसकी खुद को बैठ करके लिखना पड़ेगा क्योंकि वो डम्मी कैंडिडेट बैठा नहीं सकता। तो फिर इस तरह से रोक लगाई जा सकती है, मेरा ऐसा मानना है। हो सकता है कि मेरी बात विद्यार्थियों को पसंद नहीं आए और विद्यार्थी कहें कि ये तो सर हमारे खिलाफ बोल रहे हैं, लेकिन प्यारे विद्यार्थियों, मैं आज दिन तक विद्यार्थियों के खिलाफ बोला नहीं हूं। हमेशा विद्यार्थी हित की बात को मैं पहले सोचता हूं। यदि पढ़ने का आपके अंदर मन है, यदि आप में वर्दी का जुनून है, मैंने तो मेरे यहाँ पर ऑफलाइन बैच लगाया था, उस दिन कहा था विद्यार्थियों को, मैंने कहा तैयारी आरएस की करो, एसआई का एसआई में आपका अपने आप सिलेक्शन हो जाएगा। केवल एसआई टारगेट लेकर के मत चलो, ऑप्शन को बढ़िया तरीके से रखो, ऊपरी स्तर से तैयारी करो, फिर आपको चॉइस के रूप में आप धीरे धीरे नीचे यहां तक पहुंच जाओगे। अब कम पैसे में मैं कोचिंग चाहिए, कम पैसे के अंदर कोर्स चाहिए, जल्दी से हमें नौकरी चाहिए, ये कैसे संभव है? ये सारी चीजें संभव नहीं है। इसलिए इस निर्णय का स्वागत करते हैं, इस निर्णय का वेलकम करते हैं और विद्यार्थियों इस मुहिम के अंदर साथ दीजिए और सरकार को धन्यवाद दीजिए कि आपने ये अच्छा कदम उठाया कि अब आरएस परीक्षा से भर्ती होंगे थानेदार। आप लोग गर्व से जब थानेदार बनोगे तो अपने आप में गर्व से लोगों को कहोगे कि आरपीएस और भी आरएस के सिलेबस को पढ़ करके हम सब इंस्पेक्टर बने हैं। क्या मजेदार बात होगी। और, और ऐसी स्थिति का हमें स्वागत करना भी चाहिए। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।